Hello friend, welcome back to my channel. तो आज मैं आपके लिए क्रोशेट पर्स का एक नया डिज़ाइन लेके आई हूँ। तो फ्रेंड यहाँ पे देखो मैंने इस तरह से फ्लावर बनाए हैं और पिंक और वाइट में इस पर्स को बना के लिया है। जो ये डिज़ाइन है इसकी मैंने तोरण पट्टी भी बना के चैनल पे अपलोड कर दी है, तो प्लीज़ आप जाके उस तोरण पट्टी को भी देख सकते हो। तो फ्रेंड यहाँ पे देखो इस तरह से आप पर्स बना सकते हो क्रोशेट से। तो फ्रेंड अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो और उसके बाजू में जो बेल आइकन है उसे प्रेस करना मत भूलना। इससे क्या होगा, मेरे जो भी नए नए वीडियो आते हैं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगा और आप मेरा कोई भी वीडियो मिस नहीं करेंगे। तो फ्रेंड चलो डिज़ाइन बनाना शुरू करते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे देखो मैंने डबल क्रोशेट का पूरा लाइन बना के लिया। उसके बाद हम यहाँ पे टर्न करेंगे, तो उससे पहले हम थ्री चेन बनाएंगे और इस तरह से टर्न करके लेंगे। उसके बाद आगे जो डबल क्रोशेट है उसके ऊपर एक डबल क्रोशेट बनाएंगे। उसके बाद आगे के डबल क्रोशेट के ऊपर एक डबल क्रोशेट। तो यहाँ पे हमें टोटल फाइव डबल क्रोशेट बनानी है। तो जो हमने थ्री चेन बनाई थी उसे मिला के हमारे फाइव डबल क्रोशेट हो जाएंगे। उसके बाद हम टू चेन बनाएंगे और नीचे का वन टू डबल क्रोशेट छोड़ के जो थ्री नंबर का डबल क्रोशेट है उसके ऊपर हम टू डबल क्रोशेट बनाएंगे इस तरह से। उसके बाद हम टू चेन बनाएंगे। टू चेन बना के जिस तरह से हमने यहाँ पे टू डबल क्रोशेट छोड़े उसी तरह से हम वन टू डबल क्रोशेट छोड़ के जो थ्री नंबर का डबल क्रोशेट है उसके ऊपर हम डबल क्रोशेट बनाएंगे। तो यहाँ से हम फाइव डबल क्रोशेट बनाएंगे। टू थ्री फोर फाइव। तो इसी तरह से हम पूरा लाइन बना के लेंगे। पहले फाइव डबल क्रोशेट, फिर टू चेन, फिर टू डबल क्रोशेट, फिर टू चेन और फिर से फाइव डबल क्रोशेट। तो इस तरह से हम लास्ट तक इस राउंड को बना के लेंगे।
तो फ्रेंड, इस राउंड को भी मैंने पूरा करके लिया है। उसके बाद आगे हम फिर से थ्री चेन बनाएंगे। वन टू थ्री टर्न करेंगे और आगे जिस तरह से हमने फाइव डबल क्रोशेट बनाए थे सेम हम वैसे ही फाइव डबल क्रोशेट बना के लेंगे। टू थ्री फोर और जो चेन बनाई थी हमने टर्न करते समय उसे मिला के फाइव डबल क्रोशेट हो जाएंगे। उसके बाद हम टू चेन बनाएंगे, सॉरी थ्री चेन बनाएंगे और इस तरह से जो सीधी साइड है डिज़ाइन की, अब हम उल्टी साइड से डिज़ाइन कर रहे हैं। तो अब ये जो सीधी साइड है डिज़ाइन की वो हम आगे लेंगे इस तरह से, और जो डबल क्रोशेट बनाया था हमने उसके ऊपर हम डबल क्रोशेट बनाएंगे। टू डबल क्रोशेट है उसके पहले डबल क्रोशेट के ऊपर हम डबल क्रोशेट बनाएंगे। तो वन टू थ्री फोर इस तरह से। उसके बाद वन टू थ्री, तो थ्री चेन बनाएंगे और जो फोर डबल क्रोशेट है उसके यहाँ पे हम यहाँ पे सिंपल क्रोशेट बना के लेंगे इस तरह से। उसके बाद आगे हम फिर से थ्री चेन बनाएंगे और उसी डबल क्रोशेट के ऊपर टू डबल क्रोशेट बनाएंगे, टू डबल क्रोशेट, और यहाँ पे दूसरा डबल क्रोशेट है उसके ऊपर फिर से टू डबल क्रोशेट इस तरह से। उसके बाद थ्री चेन और इसे यहाँ पे सिंपल क्रोशेट बना के लेंगे इस तरह से। उसके बाद फिर से थ्री चेन, वन टू थ्री, तो देखो इस तरह से दिखेगा फ्लावर की तरह। उसके बाद उसी डबल क्रोशेट के ऊपर हम फिर से फोर डबल क्रोशेट बनाएंगे, वन टू थ्री फोर और फिर से थ्री चेन बनाएंगे, वन टू थ्री, और उसी डबल क्रोशेट के ऊपर इसे पूरा करके लेंगे यहाँ पे सिंपल क्रोशेट से। इस तरह से। उसके बाद थ्री चेन बनाएंगे, वन टू थ्री, और आगे जो डबल क्रोशेट है फाइव, उसके ऊपर फाइव डबल क्रोशेट बना के लेंगे। वन टू थ्री फोर और फाइव। तो देखो इस तरह से डिज़ाइन हो जाएगा। सीधा करेंगे तो इस तरह से फ्लावर की तरह दिखेगा। तो इस तरह से हम पूरा लाइन बना के लेंगे और जो टू डबल क्रोशेट बनाए हैं हमने उसके ऊपर ही हमें इस तरह से फ्लावर बना के लेना है। टू डबल क्रोशेट के ऊपर ही हमें फ्लावर बनाना है। तो मैं आपको पूरा लाइन बना के दिखाती हूँ। तो फ्रेंड यहाँ पे देखो मैंने ये राउंड पूरा करके लिया है। तो आगे का डिज़ाइन हम आप बनाएंगे। तो यहाँ पे अब हम वन थ्री चेन बनाएंगे, टू थ्री टर्न करेंगे। यहाँ पे देखो फाइव डबल क्रोशेट और यहाँ पे देखो फाइव डबल क्रोशेट। तो हर राउंड में हमें फाइव डबल क्रोशेट लेके आगे का डिज़ाइन शुरू करना है। तो यहाँ पे देखो मैंने डबल क्रोशेट बना के लिए है। इस तरह से हम बनाएंगे थ्री फोर और फाइव। उसके बाद यहाँ पे हम टू चेन बनाएंगे और बीच में हम पॉपकॉर्न स्टिच बनाएंगे। तो इस तरह से देखो ये जो बीच में फ्लावर के गैप है उसके बीच में हम इस तरह से पॉपकॉर्न स्टिच बनाएंगे। तो वन टू थ्री, तो यहाँ पे देखो मैंने थ्री राउंड बना के लिए। तो इस तरह से हम इसे सिंपल क्रोशेट बना के लेंगे यहाँ पे। उसके बाद आगे हम टू चेन बनाएंगे और फाइव डबल क्रोशेट के ऊपर फाइव डबल क्रोशेट बनाएंगे। उसके बाद यहाँ पे बीच में जो गैप है उसके ऊपर एक पॉपकॉर्न स्टिच बनाएंगे और फिर से फाइव डबल क्रोशेट। तो इस तरह से हम इस राउंड को भी पूरा करके लेंगे। तो फ्रेंड यहाँ पे देखो ये हमारा राउंड पूरा हो गया पॉपकॉर्न स्टिच का, इस तरह से दिखेगा। उसके बाद आगे हम फिर से थ्री चेन बनाएंगे और फाइव डबल क्रोशेट बनाएंगे। तो फ्रेंड यहाँ पे देखो मैंने फाइव डबल क्रोशेट बना के लिए। उसके बाद हम टू चेन बनाएंगे और जो हमने double crochet sorry popcorn stitch बनाया था उसके आगे जो चेन बनाई थी टू चेन, उसके ऊपर हम हाफ डबल क्रोशेट बनाएंगे। तो इस तरह से। उसके बाद इसे हम पूरा नहीं करेंगे, आगे फिर से एक बार धागे को सुई के ऊपर लेंगे और आगे और एक हाफ डबल क्रोशेट बनाएंगे इस तरह से। उसके बाद हम इसे यहाँ पे सिंपल क्रोशेट करेंगे इस तरह से। उसके बाद आगे हम फिर से टू चेन बनाएंगे और आगे फाइव डबल क्रोशेट बना के लेंगे। तो देखो फ्रेंड मैंने इस राउंड को भी पूरा करके लिया। उसके बाद हम थ्री चेन बनाएंगे और टर्न करके फाइव डबल क्रोशेट बना के लेंगे। तो देखो फ्रेंड मैंने यहाँ पे फाइव डबल क्रोशेट बना के लिए। उसके बाद आगे हम जिस तरह से हमने इस राउंड को शुरू किया था तो ये हमारा राउंड पूरा हो गया, पहला राउंड। तो जिस तरह से हमने शुरू करते समय डबल क्रोशेट बनाया था, सेम अब हम उस राउंड को फिर से बनाएंगे। तो देखो यहाँ पे हम टू चेन बनाएंगे। उसके बाद आगे जो अभी हमने हाफ डबल क्रोशेट का ट्रायंगल बनाया था, यहाँ पे बीच में जो ट्रायंगल है उसके ऊपर हम यहाँ पे टू डबल क्रोशेट बनाएंगे इस तरह से। उसके बाद फिर से टू चेन और फिर से फाइव डबल क्रोशेट।
तो देखो फ्रेंड, मैंने इस राउंड को पूरा करके लिया। उसके बाद मैंने टर्न करके थ्री चेन बना के फाइव डबल क्रोशेट बना के लिया इस तरह से। उसके बाद फिर से थ्री चेन बनाई, जिस तरह से हमने इस राउंड को बनाया था। जो अब हम फ्लावर बनाएंगे। तो यहाँ पे हमने थ्री चेन बनाई। इस तरह से हम डिज़ाइन को सीधा करेंगे और जो टू डबल क्रोशेट है उसके ऊपर हम इस तरह से फ्लावर बनाएंगे। तो देखो इसी तरह से हम आपको जितना राउंड बनाना है उतना राउंड बना के लो। आपको जितनी बड़ी पर्स बनानी है उतनी आप बड़ी बना के ले सकते हो। तो मैं आपको आगे दिखाती हूँ ये पूरा बना के। तो फ्रेंड यहाँ पे देखो मैंने इस डिज़ाइन के छः राउंड बना के लिए हैं और यहाँ पे लास्ट में मैंने टू लाइन डबल क्रोशेट की बनाई है यहाँ पे और यहाँ पे। तो इस तरह से मैंने टू ब्लॉक बना के लिए हैं इस तरह से। अब हम इसे हम ज्वाइन करेंगे और इससे पर्स बनाएंगे। और इसके लिए मैंने इसे ज्वाइन करने के लिए इस तरह से एक पट्टी बनाई है डबल क्रोशेट की। तो इसमें मैंने लाइन लाइन बनाई है ये जो डबल क्रोशेट का इस तरह से। तो मैंने यहाँ पे नाइन डबल क्रोशेट बना के लिए हैं। तो देखो इस तरह से मैंने ये लाइन बना के लिया है। आपको जितनी बड़ी पट्टी चाहिए पर्स में उतनी आप बना के ले सकते हो। तो मुझे जितनी चाहिए उतनी मैंने बना के ली है। उसके बाद अब हम इसे ज्वाइन करेंगे। तो सबसे पहले हम इसे डिज़ाइन को उल्टा रखेंगे और इसे हम इस तरह से साइड से ज्वाइन करके लेंगे। थोड़ा सा ऊपर लेंगे ताकि हम दोनों पट्टों को इस तरह से ज्वाइन कर सकें। तो देखो हम यहाँ से वाइट कलर से इसे ज्वाइन करके लेंगे। सिंपल क्रोशेट बनाते जाएंगे हम।
तो देखो मैंने यहाँ पे वाइट कलर का धागा ज्वाइन करके लिया। उसके बाद आगे जो डबल क्रोशेट है हम इसे इसे ज्वाइन करेंगे वाइट कलर की पट्टी को और ये पिंक कलर के पट्टी को इस तरह से। इस तरह से हम पूरे साइड से इसे ज्वाइन करके लेंगे। तो फ्रेंड यहाँ पे देखो मैंने साइड से तीनों साइड से मैंने पट्टी ज्वाइन करके ली इस तरह से। उसके बाद ये देखो डिज़ाइन अंदर की तरफ है। उसके बाद हम इसके ऊपर की दूसरी साइड लगाएंगे। तो इस तरह से इसे भी हम सेम उसी तरह से ज्वाइन करके लेंगे इस तरह से। उसके बाद हम इसे सीधा करेंगे। तो सबसे पहले हम इसे ज्वाइन करके लेते हैं और जो ये पट्टी है तो देखो ये जो पट्टी है हम इसे भी इस तरह से यहाँ पे इसे ज्वाइन करके लेंगे। तो मैं आपको पूरा दिखाती हूँ। तो फ्रेंड यहाँ पे देखो मैंने पूरी पर्स का साइड से डिज़ाइन ज्वाइन करके लिया और यहाँ पे जो पट्टी थी उसे भी मैंने ज्वाइन करके लिया है। देखो इस तरह से पीछे की साइड से, तो आगे से ही इस तरह से दिखेगी। तो अब हम इसे सीधा करेंगे पर्स को। तो देखो ये इस तरह से दिखेगी। तो यहाँ पे जो धागा है इसे हम कट करके लेंगे इस तरह से। तो फ्रेंड यहाँ पे देखो ये इस तरह से ओपन हो रहा है। तो हम इसे दोनों को साथ में ज्वाइन करके लेंगे यहाँ पे।
तो अब हम यहाँ पे धागे को कट करके लेंगे और इस साइड को भी हम इसी तरह से सिल लेंगे। तो फ्रेंड, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना आपको मेरा वीडियो कैसा लगा। Thank you so much.